आज हम फ़ीड सैंपल में crude protein निकालना सीखेंगे। Crude protein generally micro Kjeldahl method से की जाती है। यह तीन स्टेप्स में पूर्ण होती है। पहले स्टेप्स में डाइजेशन, दूसरे में डिस्टिलेशन एवं तीसरे में टाइट्रेशन देखेंगे। आइए हम देखते हैं डाइजेशन का फर्स्ट स्टेप। जेल्डाल फ्लास्क को धोकर हॉट एयर ओवन में सुखा लेते हैं। उसके बाद में मार्कर से नंबरिंग करके रख लेते हैं। जेल्डाल फ्लास्क रेडी कर रखने के पश्चात हम एम्प्टी स्कूप का वेट नोट करते हैं। जिस सैंपल का हमें Total Protein निकालना होता है उसे ड्राई कर ग्राइंड करके एक पॉलीथीन में नाम लिखकर डेसिकेटर में रख लेते हैं। उसी सैंपल को हम स्कूप में आधे से दो ग्राम के बीच में वेट करके जेल्डाल फ्लास्क में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सैंपल ट्रांसफ़र करते वक्त बहुत सावधानी रखनी चाहिए। सैंपल के पार्टिकल जेल्डाल से बाहर नहीं गिरना चाहिए। इसके लिए हमको एक हेयर ब्रश की हेल्प से पूरे पार्टिकल को जेल्डाल में ट्रांसफ़र कर लेना चाहिए। जितने सैंपल का प्रोटीन करना होता है उनका वेट करके वायर बास्केट में रख लेते हैं। यह बनाया गया डाइजेशन मिक्सचर है। इसमें नाइन भाग सोडियम सल्फेट या पोटेशियम सल्फेट होता है और एक भाग कॉपर सल्फेट का होता है। डाइजेशन मिक्सचर ऐड करने के लिए एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं और उसमें पाँच ग्राम की मार्किंग बना लेते हैं। एक ग्राम सैंपल के पीछे पाँच ग्राम डाइजेशन मिक्सचर डालते हैं। Sodium sulphate boiling point increase करता है और कॉपर सल्फेट इंडिकेटर और कैटेलाइज का काम करता है। अब हम commercial concentrate H2SO4 automatic tilt measuring की सहायता से डालेंगे। टिल्ट मेजरिंग को ऊपर की ओर उंगली से होल्ड कर पकड़ते हैं और पीछे की ओर झुकाते हैं। 10 एम एल टिल्ट मेजरिंग में H2SO4 आ जाता है और इसको हम जेल्डाल फ्लास्क में रोटेट करते हुए डालते हैं ताकि फ़ीड सैंपल के सारे पार्टिकल बॉटम में चले जाए। इस प्रकार से डाइजेशन मिक्सचर और H2SO4 डालने के बाद में हम इसको दो से तीन घंटे के लिए सेटल डाउन के लिए रख देते हैं।
गाइस देखिए पूरे पार्टिकल और ये खून निकलने लगा।
तीन घंटे के बाद में हीटर को बाहर खुले में रखकर चालू करते हैं और उसके ऊपर वायर बास्केट रखकर सैंपल गर्म करते हैं। ढाई से तीन घंटे में कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है। कुछ पार्टिकल रह जाते हैं, इसलिए हम इसे सेकिंग करके वापस रख देते हैं। गाइस, धीरे धीरे हमारे सैंपल डाइजेस्ट होने लगे हैं। हमारे सैंपल का कलर ब्लैक से चेंज होने लगा है। धीरे धीरे यह ग्रीन हो गया। ग्रीन होने के पश्चात में अंत में ब्लू कलर का हो जाता है। यह ब्लू कलर कॉपर सल्फेट के कारण होता है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद में हम 100 एम एल वॉल्यूम बना लेते हैं। इसके लिए एक फनल और एक फनल स्टैंड की आवश्यकता होती है।
थोड़ा डिस्टिल वाटर डालकर इसको हम सेक कर लेंगे। सेक करने के बाद में हम फनल की सहायता से वॉल्यूमेट्रिक में डाल देंगे। इस प्रकार से कम से कम हम छः सात वाशिंग देते हैं। छः सात वाशिंग कंप्लीट होने के पश्चात हम इसका 100 एम एल वॉल्यूमेट्रिक में बने मार्क तक डिस्टिल वाटर डालकर वॉल्यूम बना लेते हैं। कंप्लीट वॉल्यूम बनने के बाद में वॉल्यूमेट्रिक कैप लगाकर सेक कर लेते हैं। सेक करने के बाद में एक प्लास्टिक सैंपल बॉटल लेते हैं, जिसके ऊपर सैंपल नेम, बैच और दिनांक लिखकर उसमें स्टोर कर लेते हैं। अब हम crude protein का डिस्टिलेशन का पार्ट देखेंगे। बोरिक एसिड बनाने की विधि मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यूनिट के स्विच को ऑन करने के बाद में हम कंडेंसर के लिए टेप को भी खोल लेते हैं। गाइज, मैं पहले डेमो बताऊंगा, उसके बाद मैं सैंपल लगाकर बताऊंगा। सबसे पहले कोनिकल फ्लास्क लेते हैं, जिसके ऊपर 50 एम एल का मार्क बना होता है, उसमें 2% boric एसिड डाल देते हैं। अब कोनिकल फ्लास्क को डिस्टिलेट कलेक्टर पाइप के नीचे बोरिक एसिड में डुबाकर रख देते हैं। 10 एम एल पिपेट की सहायता से हम सैंपल को लेकर ऊपर लगे फनल में डाल देते हैं। 40% एन ए ओ एच एक टेस्ट ट्यूब में लेकर फनल में डाल देते हैं। फनल को एक वॉशिंग देकर नीचे लगे क्लैंप को बंद कर देते हैं। डिस्टिलेट वाली क्लैंप क्लोज थी उसे ऑन कर लेते हैं और एक्स्ट्रा स्टीम वाली ऑन थी उसे क्लोज कर लेते हैं। 15 से 20 मिनट में 50 एम एल डिस्टिलेट कलेक्ट हो जाता है। अब हम कोनिकल फ्लास्क को डिस्टिलेट कलेक्ट पाइप से हटाकर उसके नीचे एक बीकर में पानी भरकर रख देते हैं। यह पानी रिवर्स सक के समय असेंबली को वॉश करने में काम आता है। इसके पश्चात हम एक्स्ट्रा स्ट्रीम वाले पाइप को ओपन करते हैं। ओपन करने के पश्चात जिस तरफ हम स्ट्रीम दे रहे थे उसको क्लोज करते हैं। क्लोज करने के बाद में पूरा सैंपल बाहर फेंक दिया जाता है और उसको इस पाइप के थ्रू बाहर निकाल लिया जाता है। अब हम सैंपल लगाकर देख रहे हैं। 50 एम एल मार्किंग लगे कोनिकल फ्लास्क को लेते और उसमें 10 M L two percent boric acid डाल देते हैं और डिस्टिलेट कलेक्ट पाइप के नीचे डुबोकर रख देते हैं। रखने के पश्चात हम 10 एम एल पिपेट की सहायता से सैंपल लेते हैं और फनल में डाल देते हैं।
सैंपल लेने के पश्चात 40 परसेंट एन लेते हैं। एन लेने के बाद में हम उसी में एक वॉशिंग दे देते हैं और क्लेम नीचे कर देते हैं और हल्का पानी भर देते हैं। देन डिस्टिलेट वाला क्लेम ओपन करते और एक्स्ट्रा स्ट्रीम वाला क्लेम क्लोज कर देते हैं। उसके बाद हमारी सारी स्ट्रीम डिस्टिलेट की ओर डाइवर्ट हो जाती है। हमारा डिस्टिलेशन स्टार्ट हो गया है। बोरिक एसिड में 10 एमएल इंडिकेटर मिलाया जाता है, जिसमें तीन भाग मिथाइल रेड एवं एक भाग ब्रोमोक्रेसल ग्रीन का होता है। ब्रोमोक्रेसल ग्रीन इंडिकेटर के कारण ही बोरिक एसिड का कलर पिंक से ग्रीन हो जाता है। हमारे डिस्टिलेट का कलर धीरे धीरे चेंज होने लगा। गाइस देखिए, ग्रीन होने लगा है और कंप्लीट ग्रीन हो गया है। इस तरह से ग्रीन कलर हो जाता है। कोनिकल पर लगे 50 एमएल मार्किंग तक डिस्टिलेट कलेक्ट हो जाने के बाद में इसको रिमूव कर लेंगे और इसके नीचे डिस्टिल वाटर भर कर बीकर रख देंगे। गाइज हमारा डिस्टिलेट धीरे धीरे 50 की मार्किंग तक आने लगा है। अब इसको हम रिमूव कर लेंगे। अगर हम रिमूव नहीं करेंगे और क्लैम्प बंद कर देंगे तो ये रिवर्स सक हो जाएगा। इस तरह से साफ बीकर ले लेते हैं और साफ बीकर में डिस्टिल वाटर भर लेते हैं। डिस्टिल वाटर भरने के पश्चात हम कोनिकल फ्लास्क को रिमूव करते हैं और उसके नीचे बीकर लगा देते हैं। एक्स्ट्रा स्ट्रीम वाले क्लैम्प को ऑन कर देते हैं और डिस्टिलेट वाले को बंद कर देते हैं और इस तरह से रिवर्स प्रेशर बनता है और हमारा वेस्टेज बाहर पीछे फेंक देता है। अब हम अगले सैंपल के लिए फनल के क्लैम्प खोलते हैं और पीछे वाले वेस्टेज के क्लैम्प को खोलकर एक बीकर में लेकर उसे फेंक देते हैं और अगला सैंपल लगा लेते हैं। अब हम कलेक्ट डिस्टिलेट को N by hundred H two S O four से टाइट्रेट करेंगे। यह ऑटोमेटिक बल्ब ब्यूरेट है, इसको हम बल्ब को प्रेशर करके भरते हैं। इस तरह से प्रेशर करने से हमारा H टू एस ओ फोर ऊपर की ओर चढ़ता है। ऊपर की ओर चढ़ने के बाद में ब्यूरेट में इस तरह से भर जाता। ये हम इसको तब तक भरते हैं जब तक जीरो से ऊपर आ जाए, फिर छोड़ देते हैं। छोड़ने के बाद में अपने आप जीरो हो जाता है। टाइट्रेशन बहुत ही सावधानी पूर्वक करना होता है। टाइट्रेशन ड्रॉप बाय ड्रॉप ही करना चाहिए और शेकिंग करता रहना चाहिए। H टू एस ओ फोर की एक भी ड्रॉप बाहर नहीं गिरना चाहिए, अन्यथा रीडिंग गलत हो जाएगी। टाइट्रेशन तब तक करते हैं जब तक ग्रीन कलर डिसअपियर हो जाता है और बिल्कुल लाइट पिंक कलर आ जाता हो। हमारा ग्रीन कलर डिसअपियर हो गया है और हम इसको देखेंगे, बिल्कुल लाइट पिंक कलर आ गया है। अब हम रीडिंग नोट कर लेंगे।
Reading नोट करने के बाद में हम रीडिंग को फार्मूले में अप्लाई कर कैलकुलेट कर लेते हैं। कैलकुलेशन फार्मूला मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें।